English सीखने की जो शुरुआत होती है प्यारे बच्चों, बहुत सारे लोगों को लगता है कि चलिए ग्रामर से शुरुआत कर लेते हैं, तो कुछ लोगों को लगता है सीधा द हिंदू का न्यूज़पेपर पढ़ लेंगे तो English अच्छी हो जाएगी। बिल्कुल नहीं। English सीखने की शुरुआत होती है आपके English की vocabulary से। अगर आप अपनी vocabulary की शुरुआत अच्छे से करते हैं, English सीखना है तो सबसे पहले अपनी vocab को इंप्रूव कर लीजिए। vocab अच्छी हो गई तो आपकी English अपने आप सुधर जाएगी। My dear, my name is Sandeep Kesarwani, faculty of English. इस वीडियो में मैं आपके साथ ऐसे आठ तरीके शेयर करूंगा जिससे आप अपनी vocabulary को अच्छा कर सकते हैं और vocab अच्छी करके अपनी English अच्छा कर सकते हैं। तो आइए एक एक करके इन आठों तरीके के बारे में जानते हैं कि आखिर ये कैसे आठ तरीके आपके लिए हेल्पफुल होंगे आपकी vocabulary बिल्डिंग में। तो सबसे पहला एक बहुत ही नामी जानी तरीका होता है जिसको कहते हैं रूट वर्ड। रूट वर्ड के थ्रू vocabulary याद करने का तरीका एक बहुत ही अनोखा तरीका है और काफी अच्छा भी है। इसमें क्या होता है कि आपको एक कैटेगरी के जैसे बहुत सारे रूट्स होते हैं सैकड़ों की तादाद में, राइट। सो होता क्या है कि अगर आपने किसी पर्टिकुलर रूट को लर्न कर लिया, जैसे एक रूट लिखा हुआ है टेले, टी ई एल ई, अब किसी भी वर्ड में टेले आता है तो इसका मतलब कहीं ना कहीं फार से रिलेटेड है। फार यानी कि दूर या दूरी से रिलेटेड होता है इसकी मीनिंग। जैसे कुछ एग्जांपल्स में टेलीग्राफ लिखा है, तो टेलीग्राफ में टेलीग्राफ कहां से आता है? दूर से कहीं टेलीग्राफ आता है। टेलीफोन है, दूर तक के लोगों को बात करा देता है। टेलीपैथी, टेलीपैथी के जरिए भी दूर की चीजें यहां पे जानी जा सकती है। तो my dear students, आपने देखा यहां पर टेले शब्द मिल गया तो आपको सीधा सीधा समझ में आ गया कि इसका मतलब हो गया कहीं ना कहीं दूरी से। दूसरा एक और हमने रूट लिया हुआ है जैसे साइड है। अगर किसी में भी साइड आता है, ज्यादातर वर्ड्स आपके किलिंग से रिलेटेड होते हैं, मर्डर से रिलेटेड होते हैं। जैसे पहला वर्ड है रेजिसाइड। रेजिसाइड मींस होता है राजा की हत्या, राजा की किलिंग। तो हमने देख लिया साइड है मतलब इसमें किलिंग हुई, और रेजी है तो राजा हो गया। दूसरा है इंसेक्टिसाइड। अब साइड है इसका मतलब किसी की किलिंग हुई, किसकी? इंसेक्ट की, तो इंसेक्टिसाइड बन गया दोस्तों। पेरीसाइड यानी कि पेरेंट्स की किलिंग हुई, कोई अगर अपने पेरेंट्स को मारता है तो उसको हम पेरीसाइड कहते हैं दोस्तों। और फिर ऐसे ही है आपका सोरोरीसाइड। तो आप एक चीज, सोरोरीसाइड मींस होता है किलिंग ऑफ सिस्टर, कोई अपनी बहन की हत्या करता है तो ऐसे। अब एक चीज आप देख सकते हैं कि यहां पर साइड शब्द मिल गया तो हमें इतना तो पता चल गया कि हां इसका मतलब किलिंग से होगा। ऐसे बहुत से वर्ड्स होंगे जो साइड पे बनते हैं या टेले पे बनते हैं, या इसके अलावा बहुत सारे रूट्स होते हैं जिन जो अलग-अलग मीनिंग देते हैं। अब आप सोचेंगे कि सर चलो साइड का मतलब तो किलिंग हो गया, लेकिन यह तो नहीं पता ना कि पैरीसाइड का मतलब किलिंग किसकी होगी, या इंसेक्टिसाइड मींस किसकी किलिंग होगी, या सोरोरीसाइड, रेजिसाइड, फ्रेट्रीसाइड, पैट्रीसाइड, मैट्रीसाइड, इनमें किनकी किलिंग होगी। प्यारे बच्चों आप सोच के देखो, जब आपको रूट नहीं पता था तो उसका तो कुछ भी नहीं पता था। साइड होने से या एक रूट याद होने से एटलीस्ट इतना तो पता चल गया कि ये किस टाइप की कैटेगरी का वर्ड है।
और इतना भी पता चल गया तो आप अपने एग्जाम में काफी कुछ हद तक इतनी की हेल्प से कर सकते हैं। और अपने स्पोकन में 50% काम तो रूट कर देता है, 50% काम आपका रह जाता है, बस उसको हल्का सा आप मीनिंग देखकर एक बार में याद कर सकते हैं। तो ये तरीका रूट वर्ड या रूट वर्ड के थ्रू vocabulary तैयार करने का काफी अच्छा जाना माना तरीका होता है। आइए कुछ और दूसरे तरीके देखते हैं। सेकंड तरीका बहुत ही अनोखा है और इस पे मैंने बहुत सारे क्लासेस लिए, हजारों लेक्चर्स तो मेरे यूट्यूब पे पड़े हुए हैं। Mnemonic science my dear students. Actually mnemonics में क्या होता है कि आपको जो भी वर्ड लर्न करना है उस साउंड पर कोई दूसरा वर्ड याद करते हुए जो आपके माइंड में पहले से ही है विजुअलाइज करते हुए उसको लिंक करना है। जैसे लिखा हुआ है वर्ड आपका पॉपर, पॉपर मींस होता है प्यारे बच्चों गरीब, बहुत ही ज्यादा पुअर। इसका निमोनिक्स कहता है कि पॉपर याद करना है तो पापड़ याद करिए। एक आदमी इतना गरीब था कि खाने को नहीं पाता था तो सूख कर पापड़ हो गया। सूख कर पापड़ इसलिए हो गया क्योंकि ये बहुत ही पॉपर है, बहुत ही पुअर है दोस्तों। सेकेंड वर्ड है डिलीजेंट, मींस बहुत ही मेहनती, हार्ड वर्किंग। डिलीजेंट को दिल्ली के जेंट्स से याद रखिए कि दिल्ली के जो जेंट्स हैं वो बहुत ही डिलीजेंट हैं, बहुत ही हार्ड वर्किंग हैं। आप दिल्ली में देखिए लोग कितना रेस है अपने लाइफ में, लोगों की लाइफ में भागा भाग, मेट्रो में इधर उधर चारों तरफ भागा भाग रहता है हमेशा, मतलब शांति नहीं है, बहुत भागा दौड़ी है। यानी दिल्ली के जो जेंट्स होते हैं वे बहुत ही डिलीजेंट्स होते हैं। याद हो गया। तीसरा वर्ड है एक्सट्रपेट। एक्सट्रपेट मींस होता है रिड्यूस करना, कम करना। एक्सट्रपेट को याद रखने का तरीका है एक्स्ट्रा पेट, E X T R A, extra पेट। एक आदमी, हाँ, एक आदमी घर पे बैठे बैठे मोटा हो गया, खूब सारा पेट निकल आया, तो उसने जिम ज्वाइन किया ताकि अपने एक्स्ट्रा पेट को एक्स्ट्रापेट कर सके, यानी कम कर सके। देखो याद होता चला जा रहा है, दिमाग में एक चित्र आपने बनाया, एक मोटा सा आदमी है, एक्स्ट्रा पेट है, यूं यूं करके जिम में कर रहा है, मतलब अपने एक्स्ट्रा पेट को एक्स्ट्रापेट कर रहा है। डेट्रीमेंटल मींस होता है हार्मफुल, बहुत ही हानिकारक। अगर आपको बुखार आ जाए और आप डॉक्टरी कराने जाएं, और वो भी मेंटल हॉस्पिटल में, कहां पे? मेंटल हॉस्पिटल में, तो ये आपके लिए बहुत ही डेट्रीमेंटल होगा क्योंकि आपको उल्टा पागल कर देंगे वो। डॉक्टरी मेंटल हॉस्पिटल में कराया तो आपके लिए डेट्रीमेंटल हुआ। आपको आइडिया लग गया होगा, ये फोर वर्ड्स मैंने आपको समझाए, ये तरीका मैं आपको बता रहा था कि नेमोनिक्स कैसे याद करते हैं। मैं डेट्रीमेंटल को डॉक्टरी मेंटल से याद किया, एक्स्ट्रा पेट को एक्स्ट्रा पेट से याद किया, डिलीजेंट को दिल्ली के जेंट्स से याद किया और पॉपर को पापड़ से याद किया। आसानी से ये सारे वर्ड्स हमें याद हो गए। ऐसे ही आप डेली बेसिस पे 100 वर्ड्स केवल एक एक घंटे के अंदर याद कर सकते हैं। बहुत ही अनोखा, बहुत ही यूनिक तरीका है vocabulary बिल्डिंग का दोस्तों।
तीसरा तरीका है आपका use of daily cards and maintain your dictionary daily. प्यारे बच्चों, ये एक बहुत अच्छी आदत है, अगर आप डेवलप करते हो तो आप अपनी vocabulary को दिन दोनी रात चौगुनी कर सकते हो। You know what, आपके पास एक नोटबुक होनी चाहिए। आप जो भी तरीके से, चाहे रूट वर्ड के थ्रू या निमोनिक्स के थ्रू या आगे जो भी तरीके मैं सिखाने वाला हूं, जो भी वर्ड आप लर्न करो उसको तुरंत कॉपी में नोट करो और फिर उसको एक बार रिवाइज करो सेम डे और फिर वीकली रिवीजन करते रहो, जिंदगी भर वो वर्ड्स आपको लर्न हो जाएंगे। तो ये तरीका जरूर फॉलो कीजिए। आपको वर्ड्स लिखना जरूर है दोस्तों, जब भी आप कोई वर्ड लर्न करें तो उसको एक बार जरूर लिखें अपनी नोटबुक में। आप अपने से अपनी एक अलग डिक्शनरी बनाएं खुद से दोस्तों, ऐसे ये तरीका और बहुत अनोखा है दोस्तों, तीसरा तरीका। आइए चौथे तरीके को देखते हैं, सिनोनिम्स एंड एंटोनिम्स। बहुत बार क्या होता है, बच्चे हर एक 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 वर्ड को याद करता जाता है, फिर उसके सिनोनिम्स को दोबारा याद करता है, फिर याद करता है। तो कुछ लोग अलग तरीके से याद करते हैं सारे वर्ड्स जिसमें सिनोनिम्स ऑटोमेटिकली याद हो जाते हैं, और कुछ लोग होते हैं सिनोनिम्स अलग से याद करते हैं। तो आप इसके लिए थिसॉरस डिक्शनरी का यूज कर सकते हैं, जो काफी अनोखा है सिनोनिम्स बिल्डिंग के लिए दोस्तों। इसमें क्या है, जैसे ही आप गूगल में ये डिक्शनरी में आके कोई भी वर्ड टाइप करते हैं, जैसे मैंने डिलीशियस डाला हुआ है, तो इसके सारे सिनोनिम्स भर के आ जाते हैं दोस्तों। कितने सिनोनिम्स लर्न करेंगे आप उस वर्ड का मतलब स्वादिष्ट, कितना सारा वर्ड हम स्वादिष्ट में यूज करते हैं, एपेटाइजिंग, डिलेक्टेबल, डिलाइटफुल, बहुत सारे वर्ड्स यहां पे। तो आप इस तरीके से भी अपनी vocabulary सिनोनिम सिनोनिम या एंटोनिम एंटोनिम करते करते बहुत सारी बिल्ड कर सकते हैं दोस्तों। अगर आपने 20 वर्ड भी लर्न किए और उनके सिनोनिम्स 5-5 कर लिए तो 100 तो अपने आप हो गया। सोच के देखिए, 10 वर्ड किए और उनके 5-5 सिनोनिम्स लर्न कर लिए तो 50 वर्ड अपने आप हो गए। तो काफी इजी होता है vocabulary बिल्डिंग के लिए दोस्तों ये तरीका भी। एक और बहुत ही अनोखा तरीका है, learn words in all parts of speech. ये बड़ा अनोखा तरीका है दोस्तों। आप कोई भी वर्ड जब याद करें ना, तो आप केवल वो अकेला वर्ड याद ना करें, बल्कि उसके अदर पार्ट्स ऑफ स्पीच में क्या होता है उसको भी साथ में पढ़ते चलें। जैसे वर्ड लिखा है डिलीजेंट, डिलीजेंट मींस होता है hard working, right. So hard working आपने डिलीजेंट याद किया तो डिलीजेंट से डिलीजेंस भी बनता है। डिलीजेंट पार्ट्स ऑफ स्पीच में adjective, diligence parts of speech में noun, diligently parts of speech में एडवर्ब। अब आपने डिलीजेंट याद किया तो दो आपको उससे बहुत कम एफर्ट में ऑटोमेटिकली याद हो जाएंगे। आपने डिलीजेंट याद करने में मेहनत लगानी है, इनमें 90% काम ऑलरेडी हो चुका है। अब जैसे ब्यूटीफुल मींस होता है सुंदर, एडजेक्टिव है। अब आप ब्यूटीफुल से आप ब्यूटीफुली कर दिया तो एडवर्ब हो गया, ब्यूटी कर दिया तो नाउन हो गया, ब्यूटीफाई कर दिया तो वर्ब हो गया। समझ रहे हैं? आपने ऑनेस्ट कहा, ऑनेस्ट है एडजेक्टिव, ऑनेस्टली कहा तो एडवर्ब हो गया, ऑनेस्टी कहा तो नाउन हो गया। मतलब एक वर्ड को जब आप याद करते हैं तो आपका सारा एफर्ट एक में लगाना है, बाकी में 90% काम अब पहले से ही हो चुका है, तो आपके लिए काफी हेल्प हो जाती है। इसकी हेल्प इस चीज से, इसके लिए आप ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी वगैरह का यूज कर सकते हैं। उसमें कोई भी वर्ड लिखा होता है तो उसकी एक्सप्लेनेशन में बाकी अदर पार्ट्स ऑफ स्पीचेस भी लिखे होते हैं, तो आपके लिए काफी हेल्प हो जाएगी। आपने अगर 10 वर्ड याद किए और एक वर्ड के चार अलग पार्ट्स ऑफ स्पीचेस है तो 40 वर्ड्स याद हो गए ऑटोमेटिकली। सोचिए, तो जब आप अपनी नोट लिख रहे हो, नोटबुक तैयार कर रहे हो, तो आप उसमें उन वो एक्स्ट्रा वर्ड्स को भी लिखते जाएं in other parts of speeches. बहुत तेजी से vocab बिल्ड होती है दोस्तों। नेक्स्ट तरीके पे आते हैं read, write and listen. Vocabulary building के लिए बहुत बार हम क्या करते हैं, बस पढ़ते हैं, बाकी तो कुछ करते ही नहीं है। आपको केवल पढ़ना ही नहीं है, मतलब केवल रीड नहीं करना, बल्कि आपको राइट भी करना है और आपको बोल के उसको सुनना भी है। मतलब जब आप रिवाइज करें तो कोशिश करें vocabulary बोल बोल कर रिवाइज करें। इससे क्या होता है, जब हम चीजों को पढ़ते हैं, सुनते हैं, लिखते हैं, तो हमारा दिमाग पूरी तरीके से एक्टिव रहता है दोस्तों, और यह तरीका आपके बड़े काम आने वाला है। तो हमेशा ध्यान रखें, रीड, राइट एंड लिसन, ये तीनों फॉर्मूले को काम करना है, काम पे लगाना है। मतलब हमारे ये जो रीड, राइट और लिसन, जो हमारे इंद्रियाँ हैं, जो हमारे पास ये सॉफ्टवेयर है, ये तीनों काम पे लगने चाहिए vocabulary बिल्डिंग में दोस्तों। अगला तरीका है सातवां, बहुत अनोखा है, इसके लिए हमेशा हमें अलर्ट रहने की जरूरत है। इसमें क्या करना है, just look around you and name all the words. आप कहीं पर भी जाएँ तो केवल ऐसे विजिटर्स बन के ना जाएँ, बल्कि एक स्टूडेंट बन के हमेशा रहें। आप कहीं घूम रहे हैं, कुछ नया दिखे तो उसकी मीनिंग आप अपने आप को बताएँ, ना पता चले तो गूगल कर लें। बस में बैठे हैं तो वहाँ पे जो चीजें दिख रही है उसमें जिसकी मीनिंग नहीं पता गूगल कर लें। ऑटो में बैठे हैं, जो चीज इधर उधर दिखे, ऐसे मॉल में घूम रहे हैं, इधर उधर जा रहे, कहीं भी कुछ भी हो रहा है, अपने आप को बताते चले कि ये क्या चीज है, जो ना पता चले तुरंत गूगल कर लें। इसको करने से क्या होगा, आप ज्यादा नहीं, आप तीन से छह महीने ये काम करेंगे, तीन से छह महीने बाद आपको एक चीज समझ में आ जाएगा कि आपके सराउंडिंग में बहुत कम ऐसी चीजें अब बची है जिसकी मीनिंग आपको नहीं पता दोस्तों। तो ये चीज आपकी स्पोकन English में बहुत हेल्पफुल होगी। जब आप English बोलना चाहेंगे, that will be helpful for you guys. यानी ये तरीका बहुत ज्यादा जरूरी है, बहुत काम की चीज। आप किचन में हो तो किचन की चीजों को English में पता करें, जिसकी English नहीं पता गूगल कर लेंगे, भैया हींग को English में क्या कहते हैं, जीरा को English में क्या कहते हैं, भगोने को क्या कहते हैं, कलछुल को क्या कहते हैं, जिसकी नहीं पता पता करें और तुरंत अपनी कॉपी में लिख लें। एक दिन के अंदर 500 वर्ड्स रटने की जरूरत नहीं है, एक दिन में टारगेट बनाए maximum 50 to 100, not more than that. आराम से करें, धीरे धीरे करें। दुनिया में बहुत vocabulary है, आपकी जिंदगी खत्म हो जाएगी, vocab खत्म नहीं होगा। और पूरा याद नहीं करना है, अपने काम भर की चंद सौ या हजार वर्ड्स तक जाने हैं, चंद हजार वर्ड्स जो आपकी जिंदगी में आपके काम आने वाली है। तो इसलिए यह तरीका भी अपनाएँ, जहाँ पर हो वहाँ पे वहाँ की चीजों को English में नाम देने की कोशिश करें। और एक अंतिम तरीका है दोस्तों जो बहुत ही काम का है, that is download an app and solve quizzes.
आप ऐप डाउनलोड करें दोस्तों और क्विजेस को सॉल्व करें। एक ये बहुत ही अनोखा तरीका है। डाउनलोड एन ऐप, यानी कि आप कोई भी ऐप प्ले स्टोर में जाएं, आप अगर किसी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप उसमें डालें कि फलाने एग्जाम के लिए vocabulary, तो उस पर आराम से आ, जैसे अगर आप ssc के प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप डालें उसमें कि SSC vocabulary ऐप, तो वो आराम से मल्टीपल ऐप्स हैं सजेस्ट कर देगा। कोई भी एक ऐप डाउनलोड करिए और डेली बेसिस पे मैं तो कहूंगा कि सोने के समय जब आप सोने जा रहे हो तो उस समय आप आराम से लेटे लेटे भी आप मोबाइल में क्विज सॉल्व कर सकते हैं। जब आप ये करते हैं ना भाई साहब, सेम क्विज को डेली सॉल्व करो 10 दिन तक। अभी आप लेट कर इंतजार करते नींद आने का, अब आप क्विज सॉल्व करते करते आराम से सो जाएंगे। और सेम क्विज आप 10 दिन सॉल्व करेंगे ना तो भाई साहब वो वर्ड और उसके चारों ऑप्शंस, जैसे यहां लिखा हुआ है स्टडी ऑफ इंसेक्ट्स, चारों ऑप्शंस और प्लस आपने पहले दिन गलती किया तो दूसरे दिन आपको पता ही चल जाएगा कि कौन सा आंसर था, और फिर उसके ऑप्शंस याद होने लगेंगे तीसरे दिन से, फिर चौथे दिन पांचवें दिन सेम क्विज 10 दिन सॉल्व कर लो। एक क्विज में क्वेश्चन के जैसे सब्स्टिट्यूशन है तो 1 2 3 4, अगर 10 क्वेश्चंस डेली सॉल्व कर रहे हैं आप तो 40 वर्ड्स तो उस समय आप यूज कर लिए, याद कर लिए, जो आप सोने के समय नींद आने का इंतजार करने में करते थे। तो my dear students, ये 8 तरीके ऐसे तरीके हैं जिसको आप फॉलो करें ताकि आप अपनी vocabulary को बिल्ड कर सकें और जिस लिए vocab बिल्ड करना चाहते हैं वो आपका सपना पूरा हो सके। हो सकता है आपको vocabulary इसलिए बिल्ड करनी है क्योंकि आपको अपनी स्पोकन बहुत अच्छी करनी है। हो सकता है आपको vocabulary इसलिए बिल्ड करनी क्योंकि आपको कोई गवर्नमेंट एग्जाम निकालना है, आपको ssc, बैंकिंग, यूपीएससी या कोई भी एग्जाम आपको क्रैक करना हो सकता है, या कोई स्कूल कॉलेज का कोई एग्जाम है जिसको आपको क्रैक करना होगा अपनी vocabulary बिल्डिंग के लिए। सो बस इन 8 में से कुछ तरीके अपने लिए चुनिए, सारे तरीके आपको नहीं फॉलो करने, लेकिन जो आपको आपके अकॉर्डिंग बेहतर लगता है आप उसे फॉलो करें और अपनी vocabulary को जरूर बिल्ड करें। कमेंट में हमें बताइएगा जरूर कि इनमें से सबसे अनोखा, सबसे बढ़िया वो 2 से 3 तरीके आपको कौन से लगे जो आप फॉलो करने वाले। इस वीडियो को केवल अपने तक मत रखिएगा साथियों, vocabulary की प्रॉब्लम केवल आपकी नहीं बल्कि आपके जैसे हजारों लाखों स्टूडेंट्स की है दोस्तों। तो हर एक स्टूडेंट तक इस वीडियो को पहुंचाने में मेरी मदद करें ताकि हर एक बच्चा vocabulary पे काम करके अपनी vocabulary को इंप्रूव कर सके। तो चलिए फिर इजाजत दीजिए मुझे, मैं Sandeep Kesarwani क्लासेस में मिलूंगा और आगे कुछ और धमाकेदार वीडियो लेकर आऊंगा। जो भी वीडियो अगर आप चाहते हैं तो वो भी आप कमेंट में बता सकते हैं, हम आपके लिए कुछ ना कुछ ऐसे वीडियो जरूर प्लान करते रहेंगे। ठीक है, चलिए फिर मिलते हैं अगली क्लास में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, पढ़ते रहें और आगे बढ़ते रहें। Thank you.